दोस्तों, बिटकॉइन से लेकर ETHEREUM से लेकर बहुत सारे ऑल्ट कॉइन्स में वो पंप एक तरह से शुरू हो गया है, जिस पंप की मुझे लगता है काफ़ी लोगों को लालसा थी। अच्छी बात है, इस वीडियो के माध्यम से हम एक तरह से दोबारा से दो कदम पीछे हट के देखेंगे कि सच्चाई क्या है। सच्चाई मतलब यस, वंस अगेन बिटकॉइन एक लाख डॉलर पर जाना है, दस लाख डॉलर पर जाना है, बट शॉर्ट टर्म में जो लोग सो मच बुलिश हो जाते हैं उनको एक चीज याद दिलाऊंगा, दो चीजें। ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी, हमारी ट्रेडिंग बहुत अच्छे प्रॉफिट पर है। एक नया ट्रेड जो जीरो से शुरू करेंगे उसके बारे में बात करेंगे। और यहाँ पर क्योंकि ये सारा रिएक्शन मार्च के सीपीआई नंबर के बेसिस पर है, अब हमारा फोकस रहेगा अप्रैल और मई के इन्फ्लेशन नंबर को देखना, समझना और उसके बेसिस पे आगे की प्रिडिक्शन सेट करना। I hope you will appreciate कि इस चैनल पर हम हमेशा आपको वो पर्सपेक्टिव दिखाते हैं जो आपको इंटरनेट नहीं दिखा रहा होता, जो आपको गुमराह कर रहा होता है। बहुत ज्यादा बुलिश थे हम एक जनवरी से लेकर अब तक और उसका नतीजा हमें मिला। कॉन्ग्रेचुलेशन आप सब लोगों को जिन लोगों ने स्टिक अराउंड किया। पर अब हम टेक्निकली कहाँ स्टैंड हो रहे हैं? टेक्निकली यहां पर अच्छा दिख रहा है कि हम लोग एटलीस्ट अपने सपोर्ट लेवल के ऊपर हैं, राइट। बट मैंने आपको तीस हजार लेवल पार करने के बाद कहा था मैं एटलीस्ट तीस हजार के ऑरेंज बॉक्स पर विजय तब घोषित करूंगा जब हम दो तीन डेली कैंडल्स इसके ऊपर बिता लेंगे। ये फोर आवरली कैंडल्स हैं, जी हाँ, हमने ऑलमोस्ट, अ, दस बारह फोर आवरली कैंडल्स इस ऑरेंज बॉक्स के ऊपर बिता ली हैं। I am getting more confident कि हम जितनी ज्यादा फोर आवरली और डेली कैंडल्स इस ऑरेंज बॉक्स के ऊपर बिताते हैं, ये ऑरेंज बॉक्स दोस्तों जितनी गंदी रेजिस्टेंस है उतनी ही अच्छी सपोर्ट भी बनता है। तो एक चीज मैं आपको बता दूं कि अगर हमने ये पूरा हफ्ता और होपफुली अगर वीक भी इसके ऊपर निकाल दिया वीकेंड, तो ये तीस हजार की अभेद्य सपोर्ट बन जाएगी। बट if हमको देखना है, अभी भी खतरा टला नहीं है, राइट। और सीपीआई का जो डेटा है, जैसे मैंने कहा ये सारा रिएक्शन मार्च के बेसिस पर है, पर साथ ही साथ जो इंटरनेट जिस बात को इग्नोर कर रहा है कि जो कोर इन्फ्लेशन है वो 5.6% आई है, जो कि बढ़ रही है। कोर इन्फ्लेशन का अर्थात होता है कि inflation without energy prices, without fuel and कच्चे तेल के प्राइस के, राइट। तो कच्चे तेल का प्राइस ग्लोबली कम हुआ है तेजी से, इसके चलते यूएस में और सब जगह इन्फ्लेशन को सुकून मिला है। बट जो कोर इन्फ्लेशन है जिसमें से अगर कच्चे तेल का प्राइस निकाल दे तो वो तो बढ़ रही है, खाने के प्राइस बढ़ रहे हैं, रहने के प्राइस बढ़ रहे हैं। तो इसका मतलब, और फेड ये बात जानता है, फेड सीपीआई से ज्यादा कोर इन्फ्लेशन को देखता है और उसको पता है कि कोर इन्फ्लेशन अभी भी बढ़ रही है, बल्कि सीपीआई से ज्यादा हो गई है। फरवरी में सीपीआई 6 थी, कोर इन्फ्लेशन 5.6 थी, अब जो है, अ, 5.5 थी, अब, अ, सीपीआई 5 है और कोर इन्फ्लेशन 5.6 है। तो आप देख सकते हैं फर्क क्या है। मैं, मुझे किस बात की थोड़ी सी चिंता है। कल इस बात को ध्यान में रखते हुए और इस पर्सपेक्टिव को ध्यान में रखते हुए, जैसे मैंने कहा दोस्तों नुकसान मेरा फायदा आपका, कल हमने ट्विटर पे ट्वीट किया था कि हम एक 30,500 के ऊपर एक शॉर्ट स्टार्ट कर रहे हैं कम लीवरेज का, ताकि अगर प्राइस यहां से करेक्ट करता है तो हम, हम जो है हेज करें। इस शॉर्ट पे मुझे कोई शर्म नहीं कहते हुए हमें लॉस हुआ और हमने शॉर्ट अपना क्लोज कर दिया क्योंकि स्टॉप लॉस ट्रिगर किया था।
ओवरऑल हमारी लॉन्ग जो है वो प्रॉफिटेबल है, क्योंकि हमारे लॉन्ग्स चल रहे थे जो कि अच्छे प्रॉफिटेबल थे। हमने ये शॉर्ट लिया तीस हज़ार अस्सी रुपये से, जो हमने स्टॉप लॉस हिट करने के बाद क्लोज कर दिया। स्टॉप लॉस मतलब जैसे प्राइस ऊपर गया तीस हज़ार पाँच सौ की तरफ, तो हमने वो शॉर्ट जो है क्लोज कर दिया अपना। बट ये हमने क्यों किया, उन लोगों के लिए जो प्रॉफिट में होते हैं, जिनके अभी मेरे भी लॉन्ग्स खुले हुए हैं, कहीं ये लॉन्ग, क्योंकि मैं बंद नहीं कर रहा हूँ, अभी भी आपको दिखाऊंगा मैं 40-50% के प्रॉफिट पर हैं, यहाँ पे 42%, 26%, 18%, ओवरऑल अच्छे खासे प्रॉफिट पे इन टर्म्स ऑफ डॉलर जो है ऑलमोस्ट दस हज़ार डॉलर का प्रॉफिट है इन चार बॉट्स पर। इनको मैं क्लोज नहीं कर रहा हूँ, अगर मैं इनको क्लोज कर देता तो मुझे शॉर्ट एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत नहीं थी, क्योंकि मेरे ट्वेंटी एक्स लीवरेज के चार लॉन्ग्स ओपन है, मुझे शॉर्ट खोलकर इनकी रिवर्सल को हेज करना था, बट इनका रिवर्स नहीं हुआ, longs are giving more profit, तो इसलिए मैंने अपने शॉर्ट्स को बंद कर दिया। This is a typical trading hedge strategy दोस्तों। अगर आपको समझ में आती है, अप्रिशिएट करते हो तो लाइक कीजिए, अगर नहीं आती तो इस चैनल के माध्यम से सीखते रहिए, क्योंकि ये दोस्तों ट्रेडिंग जो है ना वो सबसे ज़्यादा जीनियस गेम है। जो ट्रेडर बोले, ये दावा करे कि मेरे 10 में से 10 ट्रेड प्रॉफिटेबल जाते हैं, आप उसको या तो भगवान खुदा मान लीजिए या उसको अटर जीनियस मान लीजिए। वैसे हमारी टीम की काबिलियत, और मैं इस बात को ज़्यादा बोस्ट नहीं करूंगा, बट हमारा रन रेट ऑलमोस्ट उसके आसपास है, बट हम फिर भी जीनियस नहीं है दोस्तों, हमारे भी ट्रेड्स में लॉस होता है, and that is where I encourage you तो इसकी सीखते रहिए। Don't try and become a genius overnight, क्योंकि इसमें सालों की मेहनत, लर्निंग और धैर्य लगता है, राइट। सो ये है ट्रेडिंग की strategy. I am happy and confident कि प्राइस जितना ज़्यादा इस ऑरेंज बॉक्स तीस हज़ार के लेवल के ऊपर टिक रहा है, जितने ज़्यादा multiple four hourly candles close हो रहे हैं, उतना ये लेवल सपोर्ट बन जाएगा। And everybody would want that कि यार अगर कोई ब्लैक स्वान इवेंट होता भी है, अगर बिटकॉइन का प्राइस क्रैश होता भी है, तो तीस हज़ार उसको सपोर्ट प्रदान करे। That I am sure everybody will take with a lot of confidence and happiness. और तीस हज़ार एक अनदर सपोर्ट बनता जा रहा है धीरे धीरे करके। ये इस बात से भी प्रमाणित होता है कि ऑल्ट कॉइन रैली करने शुरू कर दिए दोस्तों। अक्सर आपने देखा होगा ऑल्ट कॉइन हमेशा कुछ दिनों, कुछ हफ्तों, कुछ महीनों के बाद रैली करते हैं, जब बिटकॉइन की रैली पुष्टि हो जाती है। तो यहाँ पर पुष्टिकरण हो चुका है कि बिटकॉइन की रैली कन्विंसिंग थी। अगर आप एग्जैक्टली देखें एक जनवरी से अब तक एग्जैक्टली सौ परसेंट के आसपास हम किए हैं। क्या यहाँ से बिटकॉइन का प्राइस क्रैश करके नीचे जा सकता है? एब्सोल्युटली, अभी भी चांसेस, जैसे मैंने कहा कि हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, बट अभी भी तीस हजार का ऑरेंज बॉक्स सपोर्ट नहीं बना है। हम कुछ इस तरह का भी आ, आ, जो है एक्टिविटी प्ले कर सकते हैं। हो सकता है कि हम गिर के ऑरेंज बॉक्स के अंदर ही फंस जाएं, हर चीज की पॉसिबिलिटी है। बट जितने ज्यादा दिन हफ्ते, जैसे मैंने कहा कि I think एक वीकेंड क्लोज कर दो इस ऑरेंज बॉक्स के ऊपर, तीस हजार के ऊपर, तो और कॉन्फिडेंस आ जाएगा, क्योंकि technicals is all about that only दोस्तों। और जो टेक्निकल्स का उपहास करते हैं, जो टेक्निकल्स पे विश्वास नहीं करते, उनको मैं याद दिला दूं दोस्तों, आपको मैंने डिक्सी के बारे में क्या कहा था, डिक्सी सौ मतलब बिटकॉइन तीस हजार। अब आप उठा के डिक्सी का प्राइस चेक कर लीजिए। ये चीज मैंने महीनों भर पहले और कई बार रिपीट करके बोली थी। DXY dollar strength index is directly Improportionate, disproportionate to asset prices, risk asset prices. यहाँ डिक्सी गिरा, बिटकॉइन का प्राइस ऊपर गया, स्टॉक मार्केट ऊपर गया। तो ये टेक्निकल्स की पावर है दोस्तों, ये टेक्निकल्स तुक्के नहीं है। अब हाँ, या मैं, और मैंने आपको ये भी कहा था और मैं दोबारा दोहराऊंगा कि डिक्सी 80 पे गया तो बिटकॉइन एक लाख डॉलर पे है, क्योंकि डॉलर स्ट्रेंथ इंडेक्स, डॉलर गिरेगा तो बिटकॉइन ऊपर जाएगा ना। ठीक उसी तरीके से ये जो टेक्निकल्स हैं ये भी प्रमाणित हैं दोस्तों। ये जो टेक्निकल्स हैं कि अगर तीस हज़ार सपोर्ट बन जाता है, मैं आपको याद दिला देना चाहूँगा कि पंद्रह हज़ार पे हमने क्यों इतने महीनों तक गाने गाए थे कि पंद्रह हज़ार से नीचे अगर बिटकॉइन चला गया तो मेरा नाम बदल देना, फिर पंद्रह हज़ार ही फ्लोर है। हमारी तीन चार महीने की वीडियो के टाइटल यही हुआ करते थे, यही फ्लोर है, यही, यही बॉटम है, ये बॉटम वो बॉटम। अब आप मुड़ के देखते हैं तो आप कहते हैं वाह क्या जीनियस बात है, but all because of technical orange box. और ये ऑरेंज बॉक्स हमने आज नहीं बनाया दोस्तों। और उसके बाद अगर आप देखिए अगला ऑरेंज बॉक्स बारह हज़ार पे था। यस, बहुत सारे टेक्निकल लोग कह रहे थे कि बिटकॉइन बारह हज़ार पे जाएगा, और मैं भी बोलता हूँ कि अगर पंद्रह हज़ार टूटता तो बारह हज़ार जाता, पर पंद्रह हज़ार टूटना नहीं चाहिए था क्योंकि वॉल्यूम कैंडल्स थी वहां पर। ठीक उसी तरीके से जैसे बीस हज़ार पे हमने आपको कई बार याद दिलाया, मेरा सबसे ज़्यादा इस साल का पॉपुलर और जीनियस, अ, जो ट्रेड था चार सौ परसेंट प्रॉफिट पे, चार हज़ार डॉलर इन्वेस्ट करके सोलह हज़ार डॉलर के साम-, पर आपके सामने मैंने लॉन्ग अपना क्लोज किया था, वो हमने बीस हज़ार डॉलर पे लिया था। ठीक उसी तरीके से ये ऑरेंज बॉक्स की बहुत महत्वता है दोस्तों। कुछ दिन हमें बिताने हैं इस ऑरेंज बॉक्स के ऊपर, and I am telling you, मैं आपको फिर प्रॉमिस दूंगा कि इस ऑरेंज बॉक्स को कोई नहीं तोड़ पाएगा नीचे की तरफ। It will become अभेद्य सपोर्ट। और हमको यही तो चाहिए, अगर बिटकॉइन को पचास हज़ार, एक लाख, चालीस हज़ार डॉलर तक भी जाना है तो किसी ना किसी लेवल को तो एक लक्ष्मण रेखा बनना पड़ेगा। तो ये ऑरेंज बॉक्स वो लक्ष्मण रेखा बनेगा। बट आज जब हमने अभी इसको रिसेंटली भेदा है, हार्डली अड़तालीस घंटे पहले, तो मैं इतनी जल्दी इस पे इसको सपोर्ट नहीं मानूंगा। एंड I hope आप समझेंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं यहां पर, राइट, कि हम लोग उतने इमेच्योर ट्रेडर्स नहीं हैं। एक मैं आपको प्रमाण और दूंगा कि मैं क्यों थोड़ा सा और वेट करना चाहता हूं, क्योंकि बिटकॉइन की real halving, real countdown for halving starts at this dotted line. जी हाँ, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि रियल, अ, जो बिटकॉइन के हाल्विंग की डेट चेंज हो चुकी है और वो मार्च दो हज़ार चौबीस में हो जाएगा, तो कोई बात नहीं, हो सकता है कि हाल्विंग का काउंटडाउन शुरू हो चुका हो, and hence the pumps have also started, so मुझे कोई डाउट नहीं है। बट एक बार इस डॉटेड लाइन को हम क्रॉस करेंगे तो उसके बाद आप चेहरे पिघलाने वाले पंप देखेंगे दोस्तों। आप देखेंगे कि मई से लेकर दिसंबर के बीच में, मई से लेकर अगले मार्च के बीच में बिटकॉइन ऑलरेडी, अगर ये वाली वो हाल्विंग की काउंटडाउन है तो ऑलरेडी शुरू हो चुका है, but going forward we will see even bigger pumps. हम पचास हज़ार डॉलर भी भेजेंगे, हम इस साल के अंत तक हो सकता है साठ हज़ार डॉलर भी भेजें, हम हो सकता है बिटकॉइन की हाल्विंग शुरू होते ही ऑल टाइम हाई हिट कर दे, क्योंकि हिस्टोरिकली भी हमने ये सब किया है। बिटकॉइन के लिए कुछ नई चीज़ नहीं है, we have been there done that, right. तो मैं कुछ जो कह रहा हूँ ये सब कुछ ये, ये पहली बार, क्योंकि हमारी मसल मेमोरी इतनी शॉर्ट है, हमने केवल जो खासकर लोग मेरे भाई जो दो हज़ार इक्कीस बाईस से ट्रेड करना शुरू कर दिए हैं, राइट, उन भाइयों के लिए मैं बता दूं कि ये एक क्लॉकवाइज मशीन सेट है। This is already defined, written on the wall.
कि बिटकॉइन की हाल्विंग का मतलब हमारा all time high will be reset. Yes, जो सफर है वो कुछ ऐसा जाएगा कि हम साठ हजार से फिर तीस हजार पे आएंगे, तीस हजार की फिर गुणवत्ता टेस्ट करेंगे, बट वो एक लेवल तीस हजार चाहे बत्तीस हजार जो भी है, कोई भी अगला ऑरेंज बॉक्स, पिछला ऑरेंज बॉक्स भी बीस हजार वाला भी will have to play as a support जब एक बहुत गंदा ब्लैक स्वान इवेंट आएगा। दोस्तों कुछ भी हो सकता है। माइक्रो स्ट्रेटजी अगर अपने एक लाख चालीस हजार बिटकॉइन बेच दे तो क्या होगा? क्या मुझे पता है कि वो बेचने वाला है? क्या मैं गेस कर सकता हूँ कि वो बेचने वाला नहीं ना? क्या पता उनको कोई कोर्ट केस कर दे और उसको सेटल करने के लिए एक लाख चालीस हजार बिटकॉइन बेचने पड़े। तो हम कैसे कह सकते हैं कि मैं गारंटी से आपको बोलता हूँ, बट हमें पता है कि टेक्निकल अगर सपोर्ट स्ट्रांग है, बिटकॉइन अगर आज दिसंबर दो हज़ार बाईस तेईस चल रहा है और अगर माइक्रो स्ट्रेटजी अपने सारे बिटकॉइन बेच देता है तो बिटकॉइन क्रैश करेगा ना, हार्ड क्रैश करेगा, पचास साठ सत्तर अस्सी परसेंट क्रैश करेगा, बट कहाँ आके रुकेगा? इन सपोर्ट लेवल्स पे। That's why I want this thirty thousand to be a tried and tested support level and it has to sustain for long period. तो हर वो यूट्यूबर जो आपको कह रहा है कि बिटकॉइन तीस हजार के नीचे नहीं जाएगा, वो झूठ बोल रहा है दोस्तों, उनको नहीं पता। They are not calculating the black swan event, they are not respecting the time that bitcoin has spent over thirty thousand. वो जरूरी है आपके लिए समझना। ठीक उसी तरीके से जैसे S and P five hundred, क्यों S and P five hundred दोस्तों इस रेंज के नीचे नहीं गया? इतने बैंक बंद हुए, क्यों इसके नीचे नहीं गया? इस, इस, इस ऑरेंज लाइंस के बीच में क्यों रहा? क्योंकि support and resistance levels are very strong दोस्तों। हिस्टोरिकली चार हज़ार एक सौ दस के नीचे डेली कैंडल क्लोज करने के लिए S and P five hundred को मशक्कत लगती है, इसीलिए S and P five hundred नहीं गया। इसीलिए हम अपनी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी इन बॉक्सेस के बीच में डिसाइड करते हैं। अब मैं आपको याद दिला दूं, जो ये मेरी करंट बॉट्स ओपन है, इनकी रेंज डिफाइंड थी चौबीस हज़ार चार सौ या चौबीस हज़ार पाँच सौ में वो लेवल ढूंढ भूल रहा हूँ, से अट्ठाईस हज़ार तीन सौ। मैंने इनको जानबूझ के बंद नहीं किया क्योंकि अगर प्राइस अट्ठाईस हज़ार के ऊपर जाता है, क्योंकि ये सब लॉन्ग्स हैं, these are not neutral bots, तो अच्छा है ना। और मैंने आपको कहा था कि जब बिटकॉइन ऑरेंज बॉक्स को तोड़ेगा तो वो बिग वॉल्यूम और बिग लंबी एक, एक तरफा कैंडल के साथ खोलेगा, वो उसके बीच में नहीं घूमेगा। और आप देखेंगे तीन फोर आवर्ली कैंडल, मतलब बारह घंटे के अंदर अंदर हमने इस ऑरेंज बॉक्स को तोड़ दिया, जिसको तोड़ने के लिए हमने कितना संघर्ष किया। और जब हमने तोड़ा तो ऑरेंज बॉक्स के अंदर अंदर हमने दस परसेंट का ट्रैवल किया विद इन बारह घंटे में, जिसको तोड़ने के लिए वो हफ्तों से महीनों से ट्राई कर रहा था। सो ये थोड़ा सा लेक्चर था दोस्तों सपोर्ट रेजिस्टेंस के ऊपर, क्यों आपको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, क्यों आपको रोज सुनना चाहिए, जो मैं रोज रीट्रेड करता हूँ, रोज नए टेक्निकल्स बताता हूँ, रोज आपको चार्ट्स बताता हूँ, वो इसलिए क्योंकि चार्ट्स में बहुत शक्ति है और चार्ट्स के कारण ही तो हम इतना प्रॉफिट बना पा रहे हैं दोस्तों। ये तुक्का तो नहीं हो सकता, ये कोई फोटोशॉप तो नहीं हो सकता कि रोज हम आपको दिखाएं, रोज आपके सामने। और बाय the way, अगर जो लोग रोज वीडियो नहीं देखते तो शायद वो कह सकते हैं कि ये सब तो झूठ भी हो सकता है। तो दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब करो और देखो मैं कल ही आपको नई बॉट शुरू करके दूंगा। मैंने दस बारह दिन पहले ही बोला था कि मैं बॉट आपके सामने, ये जो मैंने बारह दिन पहले वीडियो वाली वीडियो दिखाई, ये मैंने आपके सामने स्टार्ट करी थी, चाहिए तो वीडियो प्ले करके देख लीजिए।
राइट। सो यहाँ पर दोस्तों कुछ भी जो है ना तुक्का नहीं है, कुछ भी गेस वर्क नहीं है, everything is pure technical confirmed. And इसलिए मैंने कहा 2023 में हमने एक या दो ट्रेड्स पर लॉस किया है और ऑलमोस्ट 20 के आसपास हमारी ट्रेडिंग बॉट्स जो हैं, हमारी ट्रेड्स प्रॉफिटेबल क्लोज हुई हैं और हमारे 6 या 7 ट्रेडिंग बॉट्स हैं जिसमें हमने 100% से ज़्यादा प्रॉफिट बनाया है। ये सब तुक्का नहीं है। और ये सब तब जब बैंक्स बंद हो रहे थे, recession, inflation, all that shit. और ये क्यों? क्योंकि दोस्तों एक चीज़ मैं आपके साथ नहीं शेयर कर सकता, वो है मेरा लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो, क्योंकि मुझे हैकर से बहुत डर लगता है, मुझे नहीं मेरी पूरी टीम को, और हम सजग हैं, राइट। और क्योंकि हमारे पास बहुत सारे लोगों का पैसा भी हम मैनेज करते हैं, वो अलग बात है, ठीक है। बहुत सारे हमारे हार्ड वॉलेट्स हैं, पर्सनल कीज हैं, पर जो मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ कि अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट है, इन्वेस्टर है और आप डरे हुए हैं, आप घबराए हुए हैं, आप 50% लॉस में हैं, तो ये सब आपके सामने उदाहरण है कि आप पैसा शॉर्ट टर्म में भी बना सकते हैं by just putting 5 to 10% of your long term investment in trades. और खाली पैसा रखना नहीं है, समझना है, जल्दी नहीं करना है। मैं ट्रेड पहला अपना 5 मई को लूंगा, ऐसा सोचना है, 1 मई को लूंगा, 1 जून को लूंगा, पर तब तक मैं रोज वीडियो देखूंगा और देखूंगा ये जो ट्रेड में रोज बोलते हैं, बोलते क्या है। जो डिस्क्रिप्शन में इन्होंने लिंक दे रखे हैं कि ये स्लो बॉट का लिंक है, ये लॉन्ग बॉट का, फास्ट बॉट का लिंक, ये है क्या, क्लिक करके देखूं मैं। तो क्योंकि हम वीकेंड स्टार्ट कर रहे हैं, बहुत सारे लोग इस वीडियो को वीकेंड पे देखेंगे। I want to go little slow and tell you guys कि क्यों आपके लिए ट्रेड समझना जरूरी है, ट्रेड करना जरूरी नहीं है। ये वो सब लिंक्स हैं जिसके बारे में बात कर रहा था। अगर आप OKX पे अकाउंट बनाएंगे तो आपको बोनस भी मिलेगा, उसमें आपका फ़ायदा है। आप मेरा लिंक नहीं यूज़ करना चाहते तो मत यूज़ कीजिए, खुद से बनाइए, गूगल कीजिए, जो भी कीजिए, बट ट्रेड करना सीखिए दोस्तों, क्योंकि अगर आप आज ट्रेड सीख गए ना दोस्तों, अगले एक महीने में सीख गए तो बुल मार्केट में आप मार्केट से ज़्यादा प्रॉफिट बनाएंगे। अगर एक आदमी पचास हज़ार डॉलर के बिटकॉइन को 1 लाख तक ले जाकर सौ परसेंट प्रॉफिट बनाएगा तो आप हज़ार परसेंट बना सकते हैं। दैट्स हाउ हमने पैसा बनाया मार्केट में, तभी हमारा पोर्टफोलियो बढ़ा है ना। हम कोई अमीर पैदा नहीं हुए दोस्तों, सॉरी थोड़ा सा पर्सनल हो रहा हूँ यहाँ पे मेरे लिए, but that's how we made money. US producer price unexpectedly fall in March. लोग अनएक्सपेक्टेडली बोल रहे हैं। रॉयटर्स जैसी बड़ी वेबसाइट यहाँ पर पूरे फरवरी और मार्च में मैं आपको याद दिलाता रहा, ट्रूफ्लेशन दिखाता रहा कि मार्च का सीपीआई डेटा अच्छा आएगा, बहुत अच्छा आएगा, और आया। और यहीं पे मैं आपको 14 अप्रैल से वार्निंग शुरू कर रहा हूँ कि अप्रैल खासकर मई का सीपीआई डेटा उतना अच्छा नहीं आएगा। क्यों? मेरे पास टेक्निकल कारण भी है, मैं वॉच कर रहा हूँ। I will, I will have more confidence on my thesis कि ओपेक कंट्रीज ने ऑयल की प्रोडक्शन कम कर दी है, कम करने की बात की और, और कम करेगा। ऑयल प्रोडक्शन कम होने का मतलब energy price is going up and hence inflation eventually ऊपर जाएगा। आज नहीं बट अप्रैल के अंत तक, मई में, और जिसके नतीजे जून में आएंगे। इसलिए मार्केट ऐसा नहीं कि आज पंप होगी तो पंप ही होती रहेगी, मार्केट में नेगेटिव न्यूज़ भी आएगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगा भी दोबारा से, मार्केट और सख्त होगी, फेड और रेट हाइक करेगा। तो ये ओवरनाइट चीज़ नहीं कि बस अब हम एक लाख डॉलर पे कल चले जाएंगे।
Tommy Tuberville is senator from Alabama, he sits on committed armed service. अब इन्होंने क्या बोला है टॉमी टूबरवेल ने कि अगली जो आर्म्स रेस है, आर्म्स रेस आप समझते हैं न्यूक्लियर ये वो, वो बिटकॉइन के कारण होगी। मैं इस बारे में थोड़ा सा और डिटेल में बताऊंगा, बट ये डेटा क्यों थोड़ी सी मार्केट में डिबेट शुरू हो गई है कि second highest miners are from Russia right now. Russia इसके पास सेकंड हाईएस्ट वर्ल्ड के, यूएस पे सबसे ज्यादा है, यानी कि रशिया के लोग सबसे ज्यादा माइन कर रहे हैं। बिटकॉइन जो है दोस्तों वो अगला हथियार है दुनिया के लिए, कंट्रीज के लिए आगे निकलने का। तो यहाँ पर सेनेटर्स, मैंने आपको कल या परसों की वीडियो, परसों की वीडियो में बताया था कि कैसे नए सेनेटर नियुक्त जो अगले प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के कैंडिडेट हो सकते हैं डेमोक्रेट्स की तरफ से, वो कह रहे हैं कि अगर मैं आया तो मैं बिटकॉइन को लीगल कर दूंगा। तो बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसीज कंट्रीज के लिए रिस्क हेज बनने वाला है, खासकर रशिया, चाइना, यूएस। इसीलिए हमारे पास वो मौका है कि हम उस बहुमूल्य हथियार को, को ओन कर सकते हैं। तो मैं वीडियो यहीं खत्म करूंगा दोस्तों। आप अगर पचास डॉलर जीतना चाहते हैं तो सिंपल से सवाल का जवाब दीजिए, क्योंकि मैंने बोला कि मार्च के इन्फ्लेशन डेटा पॉजिटिव आए हैं। सीपीआई, इन्फ्लेशन नहीं बोलूंगा, CPI, consumer price index, retail inflation, but core inflation high आया है, 5.5 टू 6 हुआ है। क्या आपको लगता है कोर इन्फ्लेशन आने वाले महीनों में कम होगा या बढ़ता रहेगा? और बढ़ेगा तो फिर आपको पता है कि फेड क्या करने वाला है। फेड रुकेगा नहीं, रेट हाई करता रहेगा, which will break the market badly. Market फिर क्रैश होगा, बिटकॉइन फिर क्रैश होगा। कमेंट करके अपने व्यूज बताइए, अपना यूएसडीटी एड्रेस डालना मत भूलिए। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।